नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज हम डिस्कस करने वाले हैं पेपर इंस्पेक्टर ऑफ फिशरीज़ का। तो हम इसका जीके सेक्शन डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन कौन सा है हमारे पास। विश्व की सबसे पुरानी जोती गई भूमि कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कालीबंगन, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन गणतंत्रीय वर्ग से संबंधित है? तो इनमें से गणतंत्रीय वर्ग से कौन संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवाहनों के सबसे बड़े प्रतिस्पर्धी कौन थे? तो वो कौन थे? इसका राइट आंसर है option A Shaka. Next question है, कलहण ने राजतरंगिणी किस शताब्दी में लिखी थी? जो कलहण की राजतरंगिणी है वो किस शताब्दी में लिखी गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी बारहवीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलालुद्दीन खलजी के शासनकाल के दौरान अकेली विजय थी? तो इसका राइट आंसर है option D Mandawar. Next question है, औरंगजेब के समय में मराठा राज्य का नेतृत्व नहीं किया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी शाहजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा राममोहन राय को उनकी शैक्षणिक परियोजना में सहकार और सहायता किसने दी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए डेविड हेयर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेवेल प्लान किस वर्ष दिया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1945 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी चट्टान सामान्य रूप से संघनन तथा अपरदन के प्रति रोधी होती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी कायांतरित चट्टान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षोभ मंडल तथा समताप मंडल को पृथक करने वाला क्षेत्र है? तो इसका राइट आंसर है क्षोभ सीमा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार सारगासो समुद्र अवस्थित है, तो ये कहाँ अवस्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उत्तरी अटलांटिक महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुशमैन के मुख्य आर्थिक क्रियाकलाप कौन से है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए शिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने के उत्पादन में कौन सा देश विश्व में प्रथम है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉनसून क्षेत्रों में महत्तम वर्षा होती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ऑप्शन ए गर्मी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोर्ट पतन आर्थर है एक, तो इसका राइट आंसर है झील पतन। ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोत्सवाना की राजधानी कौन सी है? तो बोत्सवाना की राजधानी कौन सी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गैबोरन, गैबोरन, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया में महत्तम जनसंख्या वृद्धि दर पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बांग्लादेश में, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वांचल की पटकाईबम तथा नागा श्रृंखला किसके मध्य जल खप्पर बनाती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी भारत तथा बर्मा के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी नदी मुख बनाती है? तो इसका राइट आंसर है कोई भी नहीं इसमें से, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा दरियाई मत्स्य उत्पादक राज्य है? तो इसका राइट आंसर है option A Kerala. Next question है, निम्न में से किस बागायती वस्तु का भारत सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए काली मिर्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेशोन डाक एक मुख्य फिशिंग पतन है, है ये कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का विचार किस संविधान से लिया गया है? तो जो नीति निर्देशक सिद्धांत है वो कहाँ से लिया गया है? इसका राइट आंसर है option A Ireland. Next question है, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में राज्यों के नाम की सूची तथा उनकी सीमाएँ निर्दिष्ट है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेता? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी विधान परिषद के सदस्य, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के अध्यक्ष किसे संबोधन करके अपने पद को इस्तीफा दे सकते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी लोकसभा के उपाध्यक्ष, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानूनी सहायक के लिए हकदार होना एक सहवर्ती अधिकार है जो कि निम्न मूलभूत अधिकारों से उत्पन्न हुआ है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कानून के समक्ष समानता का अधिकार से, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा गरीबी के लिए गैर आर्थिक कारण है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी जन निरक्षरता, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में योजना अपने उपदेश तथा सामाजिक आधार वाक्य कहाँ से प्राप्त करती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत से, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा गैर नियोजित खर्च में अत्यंत महत्वपूर्ण मद है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए ब्याज भुगतान, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राष्ट्र यूरेशियाई आर्थिक संघ का सदस्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उज्बेकिस्तान, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि शब्द T A B L E C L O T H को X E M R A N R I X T कुटित किया गया है तो एच ओ टी ई एल को कैसे कुटित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा option B T I X A R, ये इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम पंद्रह मीटर उत्तर की तरफ जाता है, फिर वह अपने दाएँ मुड़कर 20 मीटर चलता है, फिर से वह अपने दाएँ मुड़कर 10 मीटर चलता है, फिर दाएँ मुड़कर और 20 मीटर चलता है, वह अपने प्राथमिक बिंदु से कितना दूर है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पाँच मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि 1 जनवरी 2000 को शनिवार है तो 1 जनवरी 2001 को कौन सा दिन हो सकता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी शुक्रवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन वर्तमान हिमाचल की पहाड़ियों के मूल प्रवासी माने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है option D Kol. Next question है, कौन सा दर्रा प्रसिद्ध है उस दर्रे के रूप में जहां कोई सड़कें नहीं सड़कें मिलती है, कई सड़कें मिलती हैं? तो इसका राइट आंसर है बाराला बारालाचा ला दर्रा, ये इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाला नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो इसका राइट आंसर है option C Beas. Next question है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में टुंडा वन्यजीव अभ्यारण्य अवस्थित है? जो टुंडा वन्यजीव अभ्यारण्य है वो एचपी को कौन से जिले में है? तो इसका राइट आंसर है option D Chamba. Next question है, एचपीएमसी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1974 को, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शान तथा शाबू हिमाचल प्रदेश के किस जिले के लोगों का प्रचलित लोक नृत्य है? तो ये है ऑप्शन डी लाहौल स्पीति का, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये करंट के क्वेश्चन है तो इनको हम स्किप कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश के क्वेश्चन है, meaning of the idiom a man of straw is, तो इसका राइट आंसर होगा option A a man of no substance, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है antonym of the word irrevocable is, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इल इल्ट्रेबल अल्ट्रेबल, ये इसका राइट आंसर होगा अल्ट्रेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the bus was blank apart by the bomb blast, तो इसका राइट आंसर होगा option D torn. Next question है, नेक्स्ट हिंदी के क्वेश्चन है, नदी प्लस अर्पण का संधि विच्छेद होगा, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी नद्य नद्यर्पण, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व का उच्चारण स्थान है, तो व, व का उच्चारण स्थान कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए दंतोष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यथाकर्मक में समास है, यथाकर्मक में कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी अव्ययीभाव समास। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you so much.